हेलो, पिछली वीडियो में हमने फॉर Loop के बारे में जाना। आज हम इस वीडियो में while loop के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे while loop की डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, while loop condition पर डिपेंड करते हैं। यदि कंडीशन ट्रू होती है तो Loop चलता है और जब कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो कंपाइलर ब्लॉक ऑफ कोड से एग्जिट हो जाता है। तो ये while loop की डेफिनेशन है। इसके बाद यहाँ पे हम while loop का सिंटैक्स जानेंगे। तो इसका सिंटैक्स है, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे while लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे राउंड ब्रैकेट में कंडीशन लगाएंगे, इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को ओपन करेंगे, इसके बाद यहाँ पे स्टेटमेंट लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे लास्ट में सेमीकोलन लगाएंगे, इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। तो ये यहाँ पे while loop का स्ट्रक्चर है। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, इसके बाद आगे कंडीशन लगाएंगे। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी, अगर कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो यहाँ से ये एग्जिट कर जाएगा। तो ये while loop का स्ट्रक्चर है। इसके बाद यहाँ पे while loop का प्रोग्राम है, write a program to demonstrate the use of while loop. तो इसको हम आगे करेंगे। तो ये while loop का प्रोग्राम हमने नोटपैड पे लिखा हुआ है, तो इसको हम यहाँ पे समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे html ये लिखा हुआ है, इसके बाद बॉडी लिखा हुआ है, इसके बाद हेडिंग यहाँ से स्टार्ट किया हुआ है एच वन, इसके बाद यहाँ पे JavaScript के कोड को लिखा हुआ है, script language is equal to JavaScript ये लिखा। इसके बाद यहाँ पे variable i is equal to zero, तो आई वेरिएबल जो है यहाँ पे वैल्यू भरी हुई है जीरो। यहाँ पे हमने वाई लिखा हुआ और इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है। ये देखो ये कंडीशन है i is less than five, तो ये हमने कंडीशन लगा दी। कंडीशन लगाने के बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को ओपन किया हुआ है। ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे क्या डिस्प्ले करें, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, यहाँ पे आई, यहाँ पे सेमीकोलन लगाया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे लिखा हुआ है ब्रेक। ब्रेक का मतलब ये है कि ये जो वैल्यूज़ आएंगी इसमें ब्रेक हो। इसके बाद यहाँ पे सेमीकोलन लगाएंगे और इसके बाद लिखेंगे आई और यहाँ पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमने कर्ली ब्रैकेट को ऊपर ओपन किया था, इसको नीचे क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पे स्क्रिप्ट को बंद करेंगे, इसके बाद हेडिंग को बंद करेंगे, इसके बाद बॉडी को बंद करेंगे, इसके बाद html को बंद करेंगे। तो ये करने के बाद हम क्या करेंगे, फाइल पे जाएंगे और इसको सेव करेंगे। तो यहाँ पे सेव एज पे क्लिक किया, हम इस फाइल को डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। अब यहाँ पे हम फाइल का नेम देंगे। तो फाइल का नेम हमने दिया ई आर, ये फाइल नेम दिया, इसके बाद डॉट एच टी एम एल ये लिखा।
लिखने के बाद इसको सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ करेंगे। मिनिमाइज़ करने के बाद ये देखो यहाँ पे ई आर नाम की फाइल यहाँ पे आ गई है। इसको यहाँ से ओपन करेंगे। तो फाइल को ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये वैल्यूज़ प्रिंट होके आ गई हैं। ये देखो zero one two three four. तो हमने यहाँ पे ये देखो variable i is equal to zero, तो ये जो वैल्यू स्टार्ट होनी चाहिए जीरो से स्टार्ट होनी चाहिए। यहाँ पे यहाँ पे जीरो वैल्यू भरी हुई है। इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है आई लेस देन फाइव, तो लेस देन फाइव तो नंबर जो है ये लेस देन फाइव है। ये देखो जीरो से स्टार्ट हुआ है वन टू थ्री फोर, ये लेस देन फाइव आ गए। अगर हम ये चाहते हैं कि जीरो से लेके फाइव तक नंबर यहाँ पे आए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लेस देन इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू ये यूज़ करेंगे। यूज़ करने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे तो यहाँ पे जीरो से लेके फाइव तक यहाँ पे आ जाएंगे, क्योंकि हमने लेस देन इक्वल टू फाइव यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे फाइल पे गए, इसके बाद सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद इसको हम यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे। ये रिफ़्रेश बटन पे क्लिक करते ही ये देखो हमारे सामने यहाँ पे ये आ गया, जीरो से वैल्यू स्टार्ट हो रही है और यहाँ पे फाइव तक आ गई है, क्योंकि हमने यहाँ पे कंडीशन चेंज कर दिया है i is less than equal to five. तो इक्वल टू फाइव का मतलब ये है कि यहाँ पे फाइव भी आएगा। अगर हम ये चाहते हैं कि ये वैल्यूज़ जो है यहाँ पे जीरो से स्टार्ट ना हो, टू से स्टार्ट हो, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जीरो लिखा हुआ है I is equal to zero, तो यहाँ पे हम टू लिखेंगे। इसको डिलीट किया, यहाँ पे टू लिखा। टू लिखने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे और इसको रिफ़्रेश करेंगे तो हमें ये प्रिंट होके आएगा। ये देखो यहाँ से टू से स्टार्ट होगा, टू थ्री फोर फाइव। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे फाइल पे गए, सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करते हैं। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया टू थ्री फोर फाइव, क्योंकि हमने यहाँ पे variable i is equal to two और यहाँ पे कंडीशन क्या लगाई हुई है, i is less than equal to five. तो यहाँ से टू से स्टार्ट हो रहा है और ये फाइव तक यहाँ पे आ रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे while loop काम करता है। तो इस वीडियो में हमने while loop कैसे काम करता है इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.